Hello friends, welcome to my YouTube channel Studytime With Priyanka. So आज का हमारा टॉपिक है हिंदी अंतरा बुक का 1st chapter. Chapter का नेम है Idgah एंड इस चैप्टर के राइटर का नेम है मुंशी प्रेमचंद। सो मुंशी प्रेमचंद एक बहुत ही फेमस लेखक है और Idgah चैप्टर उनकी फेमस कहानियों में से एक है। सो इस चैप्टर में प्रेमचंद जी ने एक दादी और पोते के रिश्ते को दर्शाया है, कैसे एक छोटा सा लड़का अपनी इच्छाओं को त्याग करके अपने घर की ज़रूरतों का ख्याल रखता है। सो, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है एंड इजी चैप्टर है, आप लोगों को बहुत ईजीली ये चैप्टर समझ में आ जाएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं अपना एक्सप्लेनेशन summary के साथ। गांव में पूरे 30 रोज़ों के रमज़ान के बाद ईद के त्यौहार की खुशियां मनाई जा रही है। सो चैप्टर का स्टार्टिंग एक गांव से होता है जहां पे सभी लोग ईद की खुशियां मनाते हुए नज़र आते हैं। पूरे 30 रोज़ों के रमज़ान के बाद, पूरे एक महीने के बाद ईद का त्यौहार फाइनली आ चुका है, तो सभी लोग बहुत ही खुश दिखाई दे रहे हैं। सभी अपने कामों को जल्द से जल्द निपटाकर Idgah जाने के लिए तैयार हो रहे हैं। तो सभी लोग अपने जल्दी जल्दी काम ख़त्म करके Idgah जाने की तैयारी करते हैं। उनमें सबसे अधिक खुश बच्चे हैं क्योंकि उन्होंने इस दिन का बहुत इंतज़ार किया है। तो सबसे ज़्यादा एक्साइटेड और खुश बच्चे हैं क्योंकि उन्होंने इस दिन के लिए बहुत ज़्यादा इंतज़ार किया है। उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं है कि उनके अब्बा चौधरी के घर क्यों दौड़े जा रहे हैं। उन्हें तो बस Idgah जाने की जल्दी है क्योंकि वहाँ लगे मेले में घूमना है। सो बच्चों को कोई फ़िक्र नहीं है कि उनके अब्बा मतलब पिताजी क्यों चौधरी के घर दौड़े जा रहे हैं। उन्हें इन सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उन्हें सिर्फ और सिर्फ जल्दी है Idgah जाने की क्योंकि वहाँ पे मेला लगने वाला है और उन लोग को वहाँ पे घूमने में बहुत मज़ा आता है। हामिद भी 4-5 साल का एक दुबला पतला लड़का था। सो इस कहानी का मेन कैरेक्टर है हामिद, जो कि 4-5 साल का लड़का था और वो एक दुबला पतला लड़का था। वो अपनी दादी के साथ अकेले रहता था क्योंकि बचपन में ही उनके माता-पिता गुजर चुके थे। सो हामिद अपने दादी अमीना के साथ रहता था क्योंकि बचपन में ही उनके माता-पिता का देहांत हो चुका था। लेकिन उसे लगता है कि उनके अब्बा जान एक दिन ज़रूर आएंगे और बहुत सारी नई चीज़ें लाएंगे। बट जो उनकी दादी थी वो कहीं ना कहीं हामिद को एक दिलासा दे के रखी थी कि तुम्हारे अब्बा एक दिन ज़रूर आएंगे, तुम्हारे लिए बहुत सारी नई नई चीज़ें, मिठाई, खिलौने लेके एक दिन ज़रूर आएंगे। उसकी दादी अमीना घर की आर्थिक स्थिति अच्छी तरह जानती है और उसे इस बात की चिंता है कि इतने कम पैसों में Idgah का त्यौहार कैसे मनाएगी। सो हामिद का आर्थिक स्थिति, हामिद के घर का आर्थिक स्थिति कुछ इतना अच्छा नहीं था और अमीना को इस बात का अंदाज़ा था कि इतने कम पैसों में वो Idgah का त्यौहार कैसे अच्छे से मनाएगी। वो हामिद को 3 पैसे देकर मेले में भेजती है। अमीना जैसे तैसे करके कहीं से 3 पैसे जुगाड़ करके हामिद को मेले घूमने के लिए देती है।
सभी Idgah पहुंचते हैं और ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद आपस में गले मिलते हैं। तो हामिद के साथ साथ उनके जितने भी दोस्त थे, महमूद, मोहसिन, सिम्मी, नूरे, सब Idgah पहुंचते हैं। वहाँ पे सभी नमाज़ पढ़ते हैं, उसके बाद आपस में वो सभी गले मिलते हैं। बच्चों की टोली मेले से तरह तरह के खिलौने और मिठाइयाँ खरीदती है। तो हामिद के जितने भी दोस्त थे वो सभी तरह तरह के मिठाई खरीदती है, खिलौने खरीदते हैं, घुड़सवारी करते हैं। लेकिन हामिद के पास मात्र तीन ही पैसे हैं जिनसे वो अपनी दादी के लिए चिमटा खरीदता है। हामिद के पास सिर्फ और सिर्फ तीन पैसे थे। सो हामिद उन तीन पैसों से ना ही मिठाई खरीदता है, ना ही खिलौने खरीदता है और ना ही किसी चीज़ की सवारी करता है। वो अपनी दादी के लिए एक चिमटा खरीदता है। इस बात पर उसके सभी दोस्त उसकी हंसी उड़ाते हैं। सो जब उनके सभी दोस्त देखते हैं कि हामिद एक चिमटा खरीदता है तो जितने भी उसके दोस्त थे सभी उनका मजाक उड़ाते हैं। हामिद उनके खिलौने की निंदा करता है और अपने चिमटे को उनके खिलौनों से श्रेष्ठ बताता है। तो हामिद एक बहुत ही होशियार लड़का था। वो अपनी चालाकी से सभी दोस्तों के खिलौने को व्यर्थ बताता है, उनकी निंदा करता है और अपना खिलौने को अच्छा बताता है। घर आने पर जब उसकी दादी अमीना उसके हाथों में चिमटा देखती है तो डांटना शुरू कर देती है। पर जब हामिद घर लौट के आता है, जब दादी देखती है कि वो तीन पैसों में चिमटा लेके आया है बिना कुछ खाए पिए दोपहर से, तो वो बहुत गुस्सा हो जाती है और उन्हें डांटना स्टार्ट कर देती है। जब हामिद ने चिमटा लाने का असली कारण तवे पर रोटी सेकते समय उनकी उंगलियों का जलना बताया तो दादी का सारा गुस्सा स्नेह में बदल गया। पर जब हामिद ने बताया कि वो चिमटा क्यों ख़रीदा है तो दादी को जब पता चला कि वो रोटी सेकते वक्त उनकी उंगलियां जल जाती है, इसीलिए हामिद ये चिमटा लेके आया है, तो वो बहुत भावुक हो गई और उन उनका जितना भी गुस्सा था वो स्नेह में बदल गया, प्यार में बदल गया। हामिद का अपने प्रति प्यार और त्याग की भावना देखकर दादी भावुक हो उठी। सो ये सब देखकर दादी अमीना बहुत ही भावुक हो उठी। उनके आंखों से आंसू गिरने लगे और वो हामिद को हाथ उठाकर दुआएं देने लगे। ये देख के कि अमीना दादी को हामिद इतना प्यार करता है कि उनके लिए वो भूखा प्यासा अपने दोस्तों का निंदा सहन करके उनके लिए एक चिमटा लेके आया है, तो ये देख के, ये त्याग देख के दादी बहुत ही भावुक हो उठती है। उनके आंखों में पूरे आंसू निकलने लगते हैं और वो हाथ उठाकर दादी हामिद को दुआएं देती है, आशीर्वाद देती है। अमीना दादी को ये देख के बहुत ही आश्चर्य होता है कि एक छोटा सा बच्चा अपनी इच्छाओं को त्याग करके घर की आवश्यकताओं को पूरा करने में लगा है। सो यही था इस चैप्टर का summary. I hope आप लोगों को ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। ऐसे ही दूसरे चैप्टर को देखने के लिए भी please subscribe my channel and thanks for watching my video.